जैसा मैंने कहा था उस अकॉर्डिंग मैं क्वेश्चन लेकर के आ चुका हूँ। किसका? तो एपी का। मैं आप लोगों को ये भी बताए थे कि मैं एपी का जो भी क्वेश्चन ला रहा हूँ अपने अकॉर्डिंग ला रहा हूँ कि इम्पोर्टेंट है। अगर आपको लगे कि ये क्वेश्चन बहुत अच्छे हैं और उसमें कुछ बीच में एरर आ रही है, कंफ्यूजन हो रहा है आपको समझने में, तो उस क्वेश्चन को आप लोग कमेंट में ज़रूर नोट करेंगे। मैं उसको सॉल्व करके बारीकी से समझाऊंगा, ताकि बहुत से ऐसे स्टूडेंट होते हैं कि क्वेश्चन अगर ना समझ में आए तो उसको रटने लगते हैं। वो ऐसा बिल्कुल नहीं करना है, क्योंकि मैं जो बात बताऊंगा देखिएगा इस क्वेश्चन में कि आपको कौन सा स्टेप नहीं समझ में आया, क्योंकि मैं कोई भी स्टेप को ऐसे छोड़ता ही नहीं हूँ। तो चलिए देखते हैं। देखिए सबसे पहले इसमें जो क्वेश्चन कहा रहा है उसको पढ़ेंगे, आपको भी पढ़ना है, क्योंकि जब तक पढ़ेंगे नहीं क्वेश्चन नहीं समझ में आने वाला है। बात समझ पा रहे हैं? तो कह रहा है कि जीरो और पचास के बीच की विषम संख्याओं का योग ज्ञात करें। यानी विषम संख्या तो आप समझ रहे रहेंगे होंगे, विषम संख्या कौन सी होती है? हाँ बिल्कुल समझ गए आप। तो जो दो से न कटे, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले तो इसको लिखेंगे। कैसे लिखेंगे? तो विषम संख्या जो भी होगा यहाँ पर सोल्यूशन लिख करके आप लिखेंगे इसको कि आपका एक हो गया, फिर आपका विषम संख्या थ्री हो गया यानी तीन, और फिर फाइव, फिर सेवन, इस तरह से चलता रहेगा। और लास्ट का जो विषम संख्या आएगा वो क्या आएगा? उनचास। क्यों आएगा? क्योंकि हमको जो लेना है वो जीरो और पचास के बीच लेना है। तो पचास कौन सी संख्या हो जाएगा? इवन, यानी कि सम संख्या हो जाएगा, इसलिए उनचास इसको लेना होगा। अब देखेंगे कि आपको मैं साइड में बता दूं, कहता है सारे संख्याओं का योग ज्ञात करें, तो यानी कि एस एन हमको निकालना होगा। क्या निकालना होगा? S N. इसमें क्या चाहिए? तो इसका फॉर्मूला होता है एन बाई टू। आपका दो को इसका फॉर्मूला होता है, जब ए एन दिया रहे तो आप सिर्फ ये ही लगा दीजिए, ठीक है। तो एस एन का तो यहाँ पर हम लोग फाइंड करेंगे कि आखिर हमको एस एन निकालना है। इसमें जो दिया हुआ है वो दिया हुआ है ए, फिर दिया हुआ है D three minus one two, फिर दिया हुआ क्या है ए एन, फिर क्या दिया हुआ है, कुछ भी नहीं दिया हुआ है। आपको एस एन निकालने के लिए बोल दिया। तो सबसे पहले एस एन में हम देखेंगे कि एन यहाँ पर है, इसका मतलब एन हमको पता करना ही होगा। अगर एन पता नहीं करते हैं तो ये सवाल नहीं बनेगा। इसके लिए हम लोगों को क्या करना होगा, ये वाला फॉर्मूला का यूज करना होगा। तो करते हैं, देखिए ए एन बराबर क्या होता है formula, A plus N minus one D, ठीक है, इंटू इसको बोल सकते हैं। अब देखेंगे कि ए एन का जो वैल्यू है वो क्या दे रखा है, फोर्टी नाइन, उनचास बराबर ए का वैल्यू कितना है, वन। फिर ए एन का वैल्यू तो दिया नहीं है, वही तो पता करने जा रहे हैं। डी का वैल्यू दो दे रखा है। अब देखेंगे, आपको क्लियर दिख रहा होगा। तो चलिए इसको अगर हम इसमें मल्टीप्लाई कर लेते हैं टू से दोनों में, तो टू एन यानी दो एन माइनस टू, क्लियर। अगर यहाँ तक आप समझ गए हैं तो बहुत ही आसान से समझ ही जाएंगे पूरे को। अब देखिए यहाँ पर आपको थोड़ी सी अगर कैलकुलेशन में एरर हो यानी कि प्रॉब्लम रहता है तो यहाँ पर गलती कर लेंगे, तो यहाँ पर नहीं गलती करना है। देखिए एक जो है वो क्या है, प्लस में है, क्या है प्लस में, और ये दो माइनस में है, क्योंकि ये दोनों एक ही जात का है, इसलिए ये दोनों अपने आप में जुटेगा या घटेगा। तो एक रुपया अपना है प्लस है और दो कर्जा है, तो एक फिर भी कर्जा बच जाएगा। इस दोनों के साथ अगर हम जोड़ते हैं तो एक अपना और दो कर्जा, एक दे देंगे फिर भी एक कर्जा बच जाएगा। यहाँ पर टू एन क्लियर। अब देखेंगे कि ये माइनस वन इधर आकर के प्लस वन हो जाएगा और यहाँ टू एन हो जाएगा, यानी टू एन को पहले हम लिख सकते हैं और इसको ऐड करके, बात समझ पा रहे हैं। अब क्या होगा, एन is equal to fifty यानी पचास बाई टू, फिफ्टी बाई अगर टू करते हैं तो ट्वेंटी फाइव आएगा, यानी कि पच्चीस हमको क्या आया, एन आया। यानी कि इसमें कितनी संख्या है, तो ऐसे ऐसे संख्या कितना है, पच्चीस है। अब हमको ऐसे निकालने में कोई भी दिक्कत नहीं होगा। अब देखिए एस एन कैसे निकल जाएगा दो सेकेंड में, क्योंकि एस एन का फॉर्मूला आपको पता है, ए प्लस ए एन। इसका एक और भी लंबा फॉर्मूला होता है, वही ऊपर वाला जो होता है उसमें लगा देना है। अब देखिए यहाँ पर एन के जगह पर हम लोग क्या रखेंगे, ट्वेंटी फाइव, क्या रखेंगे, पच्चीस। पच्चीस रख देने के पश्चात टू का टू, यहाँ पर देखिए ए की जगह पर कितना है वन, ए एन कितना है उनचास। समझ पा रहा है ना, बिल्कुल समझते होइएगा, दम जीरो अगर लेवल का कोई भी हो स्टूडेंट फिर भी समझ जाएंगे, क्योंकि मैं जिस तरह से बता रहा हूँ। ये देखिए दो आ जाएगा और ये ब्रैकेट का मतलब क्या होता है, गुना होता है। ये दोनों को ऐड करेंगे कितना आ जाएगा, फिफ्टी, पचास। फिर इसको इससे काट देंगे, अगर आपको ये भी नहीं आ रहा होगा तो भी कोई दिक्कत नहीं, इसके नीचे एक मान लेंगे, ये तो सबको आता है, इसमें इसको काट देंगे और आपको आ जाएगा ट्वेंटी फाइव, यानी कि पच्चीस इंटू पच्चीस। बात समझ पा रहे हैं ना? पच्चीस इंटू पच्चीस कितना हो जाएगा? छः सौ पच्चीस, यानी कि एस एन हमारा कितना आ गया? छः सौ पच्चीस। तो आप लोग देखे होंगे कि कितने आसानी से सवालों को समझा जा सकता है, बहुत लेंदी सवाल हो कोई दिक्कत नहीं है, अगर आप उसको समझ गए हैं तो बहुत आसानी तरीके से बना सकते हैं। तो ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा इसके लिए आप कमेंट करेंगे, और जो भी प्रॉब्लम हो आप लोग उसको भी कमेंट करेंगे। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.